नमस्कार, मैं Satyendra Kumar, government ITI college Bansi, district Banda में टीचर हूं और आप सभी छात्रों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके ही YouTube channel ITI 360 degrees में। आज के इस वीडियो में आप सभी छात्रों को बताऊंगा कि किन छात्रों को टैबलेट का लाभ मिलेगा और किस छात्रों को जो है स्मार्टफोन योजना का लाभ मिलेगा, क्योंकि अभी तक बहुत जो मैंने सर्च की थी मगर किसी भी वेबसाइट पे इस प्रकार की जानकारी नहीं थी, मगर digishakti portal से मैंने जानकारी निकाली है और वहाँ से पूरी जानकारी, ऑथेंटिक जानकारी मिली है कि किन छात्रों को स्मार्टफोन से जो है डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा और किन छात्रों को जो है वो tablet yojana का लाभ मिलेगा। तो tablet और स्मार्टफोन दो ही चीज़ें मिलनी हैं आप लोगों को, laptop तो मिलना नहीं है। तो tablet और स्मार्टफोन में से जो मैं आपको एक दिखा देता हूँ, digishakti portal से ही निकाला मैंने। यहाँ पर आप लोग डिपार्टमेंट का नाम देख सकते हैं, जिसमें जो हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट है, जैसे कि जो भी ग्रेजुएशन है, अंडर ग्रेजुएशन कोर्स हैं, जैसे कि बीए हो गया, फिर बीएससी हो गया, फिर एमए, जो भी अंडर ग्रेजुएशन है, जो भी ग्रेजुएशन के कोर्स हैं उन सबको स्मार्टफोन मिलेगा। और जो माइक्रो स्मॉल और मीडियम इंटरप्राइजेज डिपार्टमेंट हैं उनको जो है स्मार्टफोन मिलेगा। और Uttar Pradesh skill development mission जो कौशल विकास के हैं उनको स्मार्टफोन मिलेगा। चलिए अब बात करते हैं tablet की। तो जो हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट है, जो भी पोस्ट ग्रेजुएट हैं, जैसे कि बीए वालों को तो स्मार्टफोन मिलेगा, तो जो है एमए वालों को जो है वो tablet मिलेगा। ऐसे ही बीएससी वालों को स्मार्टफोन मिलेगा तो एमएससी वालों को tablet मिलेगा। ऐसे ही आप बीकॉम वालों को स्मार्टफोन मिलेगा तो एमकॉम वालों को जो है वो tablet मिलेगा। तो जो पोस्ट ग्रेजुएशन के बच्चे हैं उनको tablet मिलेगा और जो इस जो ग्रेजुएशन के बच्चे हैं उसको उनको स्मार्टफोन मिलेगा। फिर state counselling for vocational training, जो मतलब आईटीआई के बच्चे हैं, state counselling and vocational training के अंतर्गत जो है वो आईटीआई के बच्चे आते हैं, चाहे वो गवर्नमेंट आईटीआई हो चाहे प्राइवेट आईटीआई हो, उन सभी बच्चों को है वो tablet मिलेगा। तो आप लोग देख भी सकते हैं आईटीआई वाले बच्चों को tablet मिलना स्टार्ट हो गया है और tablet ही उनको मिल रहा है। फिर मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट, जितने भी मेडिकल एजुकेशन में हैं, जैसे कि कोई अगर बीएससी नर्सिंग कर रहा है, ये सारी चीज़ें कर रहा है, तो उन सबको tablet मिलेगा। टेक्निकल एजुकेशन डिपार्टमेंट है, जैसे कि बीटेक हो गया, डिप्लोमा हो गया, ये सारी चीज़ों, इन सभी छात्रों को जो है वो tablet मिलेगा। डिपार्टमेंट ऑफ कल्चरल, उन सबको जो है tablet मिलेगा। और empowerment of person with disability department, तो उनको भी tablet मिलेगा। एनिमल हस्बेंड्री डिपार्टमेंट जो है उसको जो है tablet मिलेगा। और department of agriculture education and research, तो जैसे बीटेक एग्रीकल्चर है और बीएससी एग्रीकल्चरल है, तो इन सभी लोगों को जो है वो tablet मिलेगा। तो आशा करते हैं अब आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि किन छात्रों को जो है स्मार्टफोन मिलेगा और किन छात्रों को tablet मिलेगा। तो ये जानकारी हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक जानकारी है और digishakti portal से मैंने इसको निकाला है।
तो आप लोगों के साथ मैंने ये शेयर की है। तो आप आशा करते हैं कि आप लोगों को ये जानकारी अब स्पष्ट क्लियर हो गई होगी और साथ में आपको जानकारी पसंद भी आई होगी। वीडियो अच्छा लगे, जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पे ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा, ताकि मैं जो भी टैबलेट और स्मार्टफोन योजना के बारे में आपको बताऊँ, इन्फॉर्मेशन दूँ, तो आप तक जो है वो सबसे पहले पहुँच जाए। आशा करते हैं कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक सभी छात्रों को बहुत बहुत धन्यवाद।